नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका STENO GURUJI यूट्यूब चैनल में। दोस्तों जैसा कि आपको पता है कि Rajasthan High Court stenographer का स्किल टेस्ट चल रहा है, आज पहला दिन है। तो पहले दिन में दो शिफ्ट हुए, मॉर्निंग शिफ्ट और इवनिंग शिफ्ट। दोनों शिफ्टों में दोस्तों अगर देखा जाए तो Legal Dictation यानी कि लीगल वर्ड कुछ आए हुए थे। Legal Dictation एक टाइप से कह सकते हैं कि Legal Dictation ही बोला गया था। तो मॉर्निंग शिफ्ट पे हमने एक वीडियो बना दिया था, आप लोगों ने देख लिया होगा, नहीं देखा है तो आपको हमारे प्लेलिस्ट में मिल जाएगा, आप जाके ज़रूर देख लीजिएगा। उसमें क्या-क्या चीज़ें बोली गई, क्या-क्या चीज़ें आई थी, क्या-क्या आपके मन में क्वेरी है, सब कुछ उसमें मैंने डिटेल में बताया है। इस वीडियो में हम लोग प्रैक्टिस करेंगे Legal Dictation की, और साथ में जो सेकेंड शिफ्ट में बोला गया है उसकी हम लोग यहाँ पे चर्चा कर लेते हैं कि सेकेंड शिफ्ट में भी दोस्तों Legal Dictation ही बोला गया है। एफिशिएंसी को लेकर आपको ज़्यादा परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, एफिशिएंसी नॉर्मल है, आठ दस क्वेश्चन है, उसी में से घूम फिर के आपसे पूछा जाएगा। डिक्टेशन की स्पीड भी दोस्तों वहाँ पे सत्तर बहत्तर ही है, ज़्यादा कोई स्पीड नहीं बोली जा रही है, ठीक है। आप अपने अंदर कॉन्फिडेंस रखिएगा, आराम से लिख लेंगे, बस आपको एक्यूरेसी के साथ डिक्टेटर के साथ लिखते चलना है, मन में दोहराना नहीं है, ठीक है। और डिक्टेशन लिखते समय मान लो कोई नया शब्द आ जाता है, आप उससे अपरिचित हैं, तो आप उसके लिए जगह छोड़ के आगे बढ़ जाइएगा, उसके चक्कर में चार शब्द और मत छोड़िएगा, इस बात का ध्यान रखिएगा, ठीक है। उसका शॉर्टकट कुछ भी बना दीजिएगा, अंग्रेजी में लिख दीजिएगा, जैसे मर्जी लिख दीजिएगा, ठीक है, नहीं तो जगह छोड़ के आगे बढ़ जाइए। जैसे डिक्टेशन खत्म होता है आपको ध्यान रहेगा, आप हिंदी में लिख दीजिएगा, जैसे आप ट्रांसक्राइब करेंगे तुरंत मिटा दीजिएगा, क्योंकि कॉपी आपका जमा हो जाएगा। बाकी वहाँ पे कोरोना टेस्ट, बैक स्पेस, ये सब का वीडियो मैं बना चुका हूँ पहले ही, आप लोगों ने देख लिया होगा, तो यहाँ पे टाइम वेस्ट करने से कोई फ़ायदा नहीं है। तो दोस्तों ज़्यादातर वहाँ पे लीगल वर्ड बोले जा रहे हैं, तो आप लोग लीगल वर्ड का प्रैक्टिस कर लीजिएगा। लीगल वर्ड की भी हमने डिक्टेशन अपने चैनल पे अपलोड किया है, आप जाके वो हमारे हाई कोर्ट वाले में जाके प्रैक्टिस कर सकते हैं। High Court stenographer के नाम से एक प्ले लिस्ट बनाया है, जिसमें आपको Legal Dictation भी मिलेंगे, एडिटोरियल भी मिलेंगे, हिस्टोरिकल भी मिलेंगे, सारे मैटर वहाँ पर मिल जाएंगे। तो दोस्तों आज का जो डिक्टेशन रहेगा हमारा अस्सी शब्द प्रति मिनट की स्पीड से रहेगा, legal matter रहेगा, आप लोग इसको जरूर ट्रांसक्राइब करिएगा। और वहाँ पे दोस्तों अगर टैब बटन ना काम करे तो पांच बार स्पेस देके फिर आप टाइप करिएगा, ठीक है। कोई ज़्यादा दिक्कत नहीं है, सब कुछ नॉर्मल है, सब कुछ मैंने डिटेल में बता दिया है, अब हमें नहीं लगता कि कुछ इसमें बताना रह गया है, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। और बाकी कल तो संडे है, परसों जिसका जिसका होगा, कल मतलब अब वीडियो तो मॉर्निंग में अपलोड होगा, तो कल का मतलब आज ही संडे समझ लो, तो पाँच तारीख का होगा, तो पाँच तारीख का अपडेट भी हम आपको टेलीग्राम पर और व्हाट्सएप ग्रुप में देते रहेंगे। तो जिनका जिनका है वो लोग आराम से कॉन्फिडेंस के साथ बस प्रैक्टिस करके शांति से एग्जामिनेशन के बारह घंटे पहले तक आपको बिल्कुल प्रैक्टिस वैक्टिस सब बंद कर देना है, बिल्कुल रिलैक्स होके वहाँ पे जाना है, ठीक है। कोई टेंशन लेना ही नहीं है आपको, ये समझ लीजिए, ठीक है। आराम से मौज मस्ती में जाइए, एग्जाम दीजिए, बहुत बढ़िया एग्जाम होगा। और आप अगर ज़्यादा टेंशन लेके जाएंगे कैसा मैटर आएगा, कैसा ये वो, ऐसा कुछ नहीं है, दो चार शब्द ही एक्स्ट्रा मिलेंगे आपको जो नए होंगे, बाकी कुछ नहीं, बाकी सब आपके वही शब्द आएंगे, कोई नया शब्द नहीं आ रहा वहाँ पे। दो ही दो चार शब्द के ही तो आउटलाइन आपको लिखने, बाकी तो सब आपके रटे हुए हैं, तो आपको ज़्यादा टेंशन नहीं, बस कॉन्फिडेंस बना के रखना है। तो इस डिक्टेशन को जरूर प्रैक्टिस करिएगा।
दोस्तों एक और ज़रूरी बात कि वहाँ पे केवल पैरा बोला जा रहा है डिक्टेशन में, ना कि पूर्ण विराम और अल्प विराम, यानी कि कामा, पूर्ण विराम, फुल स्टॉप, ऐसा कुछ नहीं नहीं बोला जा रहा है। आपको अपने मन से लगाना है, ठीक है। ऐसा नहीं कि नहीं बोला जा रहा है तो आपको लगाना नहीं है, आपको अपने मन से लगाना है। जहाँ पे पूर्ण विराम आता है वहाँ पे आपको लगाना है, और जहाँ पे कामा समझ में आए कामा लगा दीजिएगा, ज़बरदस्ती कामा मत लगाइएगा। पूर्ण विराम तो आपको पता ही चल जाता है कहाँ कहाँ पे आ रहा है, जहाँ पे सेंटेंस समाप्त होता है वहाँ पे पूर्ण विराम आपको लगाना होगा, ठीक है। और कामा जहाँ पे आपको लगे कि वहाँ कामा होना चाहिए वहाँ पे लगा दीजिएगा, ज़बरदस्ती मत लगाना, ठीक है। तो ये ये जो डिक्टेशन होगा इसमें हम विराम बोल देंगे, क्योंकि ये पहले किसी हम रिकॉर्ड करके रखे हुए हैं, तो इसमें हम विराम बोले हुए हैं, ठीक है। तो आप लोग बिना विराम वाले प्रैक्टिस कर लीजिएगा और इस डिक्टेशन को आप लोग प्रैक्टिस करके बताइएगा कितनी मिस्टेक आ रही है, ठीक है। तो चलिए डिक्टेशन स्टार्ट करते हैं। रेडी, पाँच सेकेंड टेस्ट डिक्टेशन है, सभी लोग इसको ट्रांसक्राइब करेंगे जो हाई कोर्ट का एग्जाम देने जा रहे हैं। स्टार्ट। न्यायालयों में कोई भी ऐसा कार्य जो छल व कपट के द्वारा न्याय की धारा को रोकने या मोड़ने के प्रयास के लिए किया गया है वह दंडनीय है। विराम। इस संबंध में न्यायालय अवमानना की कार्यवाही स्वयं आरंभ कर सकते हैं। विराम। जिला कानपुर देहात के अंतर्गत एक माध्यमिक विद्यालय की समिति का नवीनीकरण समय समय पर सहायक निबंधक के यहाँ से होता था। विराम। अपीलकर्ता जिस समय प्रबंधक थे उस समय पाँच वर्ष के लिए निबंधन होना था। विराम। समिति के सदस्यों में प्रबंधक के संबंध में विवाद थे। विराम। याची ने अपने को नियमानुसार निर्वाचित प्रबंधक कहते हुए निबंधन का प्रार्थना पत्र दिया। विराम। दूसरे पक्ष ने भी अपने को प्रबंधक कहते हुए प्रार्थना पत्र दिया। विराम। सहायक निबंधक ने दूसरे पक्ष को प्रबंधक मानते हुए आदेश पारित कर दिया। विराम। जिला न्याय विद्यालय निरीक्षक ने अपीलकर्ता याची को प्रबंधक मानते हुए मान्यता दे दी। विराम। याची के आवेदन पर सहायक निबंधक ने दूसरे पक्ष को जाली कागजात प्रस्तुत करने के बाबत कारण बताओ नोटिस जारी कर दिया। विराम।
दूसरे पक्ष ने कोई उत्तर नहीं दिया। विराम। सहायक निबंधक ने दूसरे पक्ष के नाम जारी प्रमाण पत्र निरस्त कर दिया और यह लिखा कि नवीनीकरण छल व कपट से प्राप्त किया गया। विराम। अपील से भी उक्त आदेश मान्य रहा। विराम। दूसरे पक्ष ने उच्च न्यायालय में रिट याचिका प्रस्तुत की तो स्वीकृति हुई। विराम। याची ने उच्चतम न्यायालय में अपील की और उच्च न्यायालय का निर्णय स्थगित कर दिया गया, लेकिन इसके बावजूद याची को प्रबंधक के रूप में कार्य करने की अनुमति अधिकारियों ने नहीं दी। विराम। इसका कारण दूसरे पक्ष के द्वारा उच्चतम न्यायालय द्वारा जारी किए गए एक आदेश का प्रस्तुतिकरण था। विराम। उक्त आदेश से यह प्रकट होता था कि उच्चतम न्यायालय ने अपना स्थगन आदेश निरस्त कर दिया है। विराम। उक्त तथ्यों की पृष्ठभूमि में उच्चतम न्यायालय ने तीन सदस्यों की एक पीठ गठित की, जिससे यह पाया कि दूसरा आदेश एक कूटरचित कागज था। विराम। न्यायमूर्ति के जे रेड्डी, जिनका नाम आदेश में टंकित किया गया, वह जून उन्नीस सौ बानवे में अवकाश पर थे, कार्य नहीं कर रहे थे। विराम। दूसरे न्यायमूर्ति का नाम भी इसी प्रकार से गलत था। विराम। उक्त स्थितियों में विपक्षी को कारण बताओ नोटिस जारी किए गए और कानपुर की जिला विद्यालय निरीक्षिका को व्यक्तिगत रूप से उच्चतम न्यायालय में उपस्थित होने के आदेश दिए गए। विराम। वह स्वयं जाकर उपस्थित हुई और संबंधित अभिलेख शपथ पत्र के साथ उनके द्वारा प्रस्तुत किए गए। विराम। विपक्षी जिसे नोटिस जारी की गई थी ने अपने उत्तर में कहा कि उसने ऐसा कोई आदेश जिला विद्यालय निरीक्षक के समक्ष प्रस्तुत नहीं किया। विराम।
उसे इस संबंध में कोई जानकारी नहीं है। विराम। श्रीमती रामसिया अवस्थी, तत्कालीन जिला विद्यालय निरीक्षिका, कानपुर देहात ने अपने शपथ पत्र में यह स्पष्ट किया कि स्थगन आदेश जिस व्यक्ति ने अपने को विपक्षी कहकर प्रस्तुत किया था वह वास्तव में एक अन्य व्यक्ति था। विराम। उसका सही नाम उन्हें बाद में मालूम हुआ। विराम। वह व्यक्ति विपक्षी के नाम से ही कार्यालय में आता था। विराम। इस कथन के समर्थन में उनके कार्यालय के दो कर्मचारियों ने भी शपथ पत्र दिए। विराम। इन परिस्थितियों में उच्चतम न्यायालय ने समस्त तथ्यों व विधि स्थिति की विवेचना की और अपने निर्णय में लिखा कि वास्तव में विपक्षी ने अपने को विद्यालय प्रबंधक के रूप में बनाए रखने के लिए कूटरचना की। विराम। इस प्रकार की कूटरचना से न्याय की धारा में अवरोध आया। विराम। कोई भी ऐसा कार्य जिससे न्याय की धारा में हस्तक्षेप होता है या अवरोध उत्पन्न होता है, निश्चित ही न्यायालय की अवमानना है और दंडित किए जाने योग्य। न्यायालय की अवमानना संबंधी विधि का विस्तार बहुत अधिक है। विराम। स्टॉप। आप लोग इसको ट्रांसक्राइब करिएगा, 80 शब्द प्रति मिनट की स्पीड से है और पीडीएफ से मिलाकर, पीडीएफ आपको टेलीग्राम पर मिल जाएगा, वहां से मिला के कमेंट में बताइए कितनी मिस्टेक हो रही है।